नमस्कार दोस्तों कैसे हैं आप सब आप सभी का एक बार फिर से हमारे इस चैनल पर स्वागत है तो दोस्तों जैसा जैसा कि आपको थम्नेल देखकर पता चल रहा होगा कि मैं ये वीडियो किस बारे में बनाया हूं तो दोस्तों जैसे कि आप सब देख सकते हैं कि आपके स्क्रीन के उपर दिख रहा होगा बिहार पुलिस को स्टेबल रिजल्ट हो जारी किस कट आफ और 8415 पूस्ट है तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको ये रेक्वेस्ट करना चाहूं को वीडियो को बिना स्किप कियो वे जिससे कि हमें थोड़ी मोटिवेशन मिले और आपको आगे की अपडेट्स मिले और आने वाले एक्जाम्स की रिजल्ट्स की हर तरीके की अपडेट्स मैं यहां प्रवाइड कराता हूं तो इसके लिए आप बिल्कुल वीडियो ध्यान से देखें बिना स्किप कियो वे त सब्सक्राइब का नाम कॉंस्टेबल कूलपच 415 भरने की प्रक्रिती ऑनलाइन थी 14 दिसंबर 2020 अधिकारी की वेब साइट आपको मैं आल्रेडी दे चुका से कल की वीडियो में तो महत्वपूर्ण तारीक क्या क्या थी अविदन शुरू होने की तारीक थी 3 नमंबर अव रिजल्ट जा रही होने की तारीक थी 1 माई से 10 माई तो दोस्तों अब बात आती है यहां पर की रिजल्ट करगा जो है क्या हूआ है तो उससे पहरे दोस्तों जो कट-off निकाला गया जैंना दोस्तों जो कट-off है कट-off अब ध्यान से देख लें क्यूंकि आपके लिए यह बहुत ही ज्यादा लाब्डा आगा है अन्रिजर्व्ट के लिए 349 सीट है EWS के लिए 849 वह OBC के लिए 980, EWS के लिए 1470, EWS के लिए 1370, EWS के लिए 82 और OBC फीमेल्स के लिए 245 तो दोस्तों आज के डेट में सभी के लिए सभी के लिए जानकारी बहुत ही जादा इंपॉर्टेंट हो गई है लेकिन उमिदवारों जो रिजल्ट जो भी इसी रिजल्ट का पे सब्सें इनतजार कर रहे हैं उनका जो है अगर आप अपने एक्जाम से संतूस्ट थे तो यह देखिए एक्सपेक्टेड कट अफ भी म सब्सेंट सब्सेंट सरी के ऺंज्ट रे देखिए नाट कर यह दूस्तो भी जर्थे सब्सेंट मोलेक के लिए अव मैं बात करों समयल से कि महिला करों तो यह दुस्तों क्यों की जिनरल के लिए हैं 56 से 83 EWS का 56 से 61 SC के लिए 53 से 58 ST के लिए 49 से 54 EBC के लिए 54 से 58 BC के लिए 55 से 60 तो जैसे ही जैसे ही जैसे ही जिस तरीके की भी अगर आगे भी अगर कोई भी चीज अपडेट होगी मैं आपको सबसे पहले अपडेट करूँगा लेकिन जो एकस्पिक्टेट कटफ जो निकल कर आई है सामने वो मैंने आपके सामने रखा अब बात करते हैं दोस्तो रिजल्ट का तो जो ओल्ड रिजल्ट था दोस्तो वो बिल्कुल टाइम पे निकल गया था लेकिन जो निव रिजल्ट है यह देखिए यहां कमिंग सून बता रहा है डीके दोस्तो बात ऐसी है कि जो भी जहां से रिजल्ट पब्लिश होता है वहाँ पे जो जो भी जितने वरकर्स रहें वरकर्स दोस्तो वो अल्टरनेट करके पहुंचते हैं तो जिसके चलते है कि जो डिले हो जाता है बहुत सारी खीज़े तो अभी वैसे भी आपको पता है कि भी बहुत सारे रिजल्ट स्पेंडिंग में डाल दिये गए हैं और वो रिजल्ट कभी भी आ सकता है तो इसके लिए आप निश्चिंद ये ना बैठे कि रिजल्ट अभी नहीं आएगा रिजल्ट कभी भी आ सकता है कि आज शाम ही आ जाए मैं ये वीडियो सिर्फ आपके लिए इसलिए बना रहा हूँ जिससे कि आपको पूरी इंफर्मेशन मिल सके तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद और जिसने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तब वह सबसे पहले जाकर के चैनल को सब्सक्राइब करें धन्यवाद दोस्तों